टोयोटा इंडिया में एक न्यू कार लॉन्च करने वाली है, जो कि महिंद्रा और टाटा की सेल्स को पूरी तरीके से डिक्रीज करने वाली है। और टोयोटा वाले बोल रहे हैं कि इस कार में जो आपको फीचर्स मिलेंगे, वो आपको इंडियन कार्स में नहीं देखने को मिलेंगे। अब क्या सच है और क्या झूठ है, चलिए हम इस वीडियो में खुद ही देख लेते हैं। तो चलिए बिना टाइम इसके वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट। टोयोटा रेज एक सब फोर मीटर एसयूवी है, जिसे जापान में रिवील कर दिया गया है और आपको ये एट टू फोर्टीन लैक्स में देखने को मिलेगी। ये इसकी एक्सपेक्टेड प्राइस होने वाली है। ट्रांसमिशन में आपको ये मैनुअल देखने को मिलेगी। अब सबसे बड़ी बात ये आती है कि इंटीरियर में आपको क्या कुछ टोयोटा रेज देखने को मिलेगी। आपको ये बहुत ही ज़्यादा लग्जरी और प्रीमियम देखने को मिलेगा। आपको लेदर का फिनिश हर जगह से देखने को मिलेगा। इंटीरियर सीट्स में आपको लेदर का फिनिश देखने को मिलेगा। स्टीयरिंग व्हील पे आपको लेदर का फिनिश देखने को मिलेगा। गियर नॉब्स पे आपको लेदर का फिनिश देखने को मिल जाएगा। मतलब अंदर और बाहर से आपको ये प्रीमियम देखने को मिलेगी और ये बहुत ज़्यादा इंडियन कार्स को इफेक्ट करने वाली है, क्योंकि इस रेंज में, इस हैचबैक में इंडियन कार सबसे ज़्यादा आती है टाटा और महिंद्रा की, जो कि दोनों ही इंडियन कार ब्रांड्स है। वहीं अगर हम इसकी सेफ्टी की बात करें तो सेफ्टी में आपको A B S with E P D देखने को मिलेगा, ब्रेक असिस्ट देखने को मिलेगा, फाइव स्टार की ग्लोबल एनकेप रेटिंग है जो कि आपको अभी तक खाली टाटा प्रोवाइड करती थी, लेकिन अब टोयोटा भी जब ये फाइव स्टार की रेटिंग प्रोवाइड करेगी तब लोग टोयोटा की तरफ भागेंगे। दो एयर बैग्स आपको देखने को मिलेंगे बेस मॉडल में और छः एयर बैग्स आपको टॉप मॉडल में देखने को मिलेंगे। आपको हिल होल्ड अट्रैक्शन भी देखने को मिलेगा, क्रूज कंट्रोल देखने को मिलेगा जो कि बहुत ही बड़ी बात है इस कार में। आपको ई एस पी देखने को मिलेगा, साइड में भी आपको एयर बैग्स देखने को मिलेंगे, टेन इंच की डिस्प्ले आपको देखने को मिलेंगी, यू एस बी आपको देखने को मिलेगा, एफ एम आपको देखने को मिलेगा, एप्पल एंड एंड्रॉयड कारप्ले दोनों ही सपोर्ट करने वाले, मतलब इंटीरियर में आपको फीचर्स की बौछार होने वाली है। वहीं अगर हम इसके डायमेंशंस की बात करें तो लेंथ में आपको फोर मीटर, विड्थ में वन पॉइंट एट मीटर, हाइट में वन पॉइंट सिक्स मीटर। अगर इसके व्हील बेस की बात करें तो आपको पच्चीस सौ एम एम का व्हील बेस देखने को मिलेगा। वहीं अगर हम इसकी बूट स्पेस की बात करें तो साढ़े तीन सौ लीटर्स का बूट स्पेस आपको देखने को मिलेगा। आर सिक्सटीन के डायमंड कट अलॉय व्हील्स आपको देखने को मिलेंगे। मतलब आपको ये फीचर्स में भी अच्छे पड़ने वाली है, प्राइस में भी आपको ये देखने को मिलेगी और इंटीरियर में इसके क्या ही कहने हैं। फॉर्चूनर पचास लाख की गाड़ी में आपको कोई इंटीरियर नहीं देखने को मिलेगा, लेकिन इस आठ और दस लाख की कार में आपको फॉर्चूनर से दुगना इंटीरियर देखने को मिलेगा। अब ये तो बात हुई इंटीरियर सेफ्टी और प्राइस के बारे में, लेकिन अब इसके इंजन ऑप्शंस के बारे में भी कुछ जान लेते हैं। इंजन ऑप्शंस में आपको ये 1.2 लीटर टर्बो चार्ज इंजन देखने को मिलेगा जो कि आपको six speed manual and automatic के साथ देखने को मिल जाएगा। और अगर हम इसकी माइलेज की बात करें, माइलेज के बारे में हम आगे जान लेते हैं। पहले हम इसके दूसरे इंजन ऑप्शन के बारे में बात करते हैं जो कि है 1.5 लीटर टर्बो चार्ज डीजल इंजन। आपको पेट्रोल और डीजल दोनों में ही देखने को मिल जाएगी। और इसकी माइलेज की अगर हम बात करें तो 70.10 किलोमीटर पर लीटर कंपनी क्लेम करती है और आपको ये 20 टू 25 आपको ये हाईवे पे माइलेज देने वाली है। मतलब टोयोटा रेज जब इंडिया में आएगी तो ये बहुत ही ज़्यादा तबाही मचाने वाली है, क्योंकि आपको इसमें ऐसे फीचर्स देखने को मिलेंगे जो कि आपको सच में टाटा और महिंद्रा की कार्स में नहीं देखने को मिलेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।